चलिए स्टूडेंट्स, ये हमारा question number twenty four, three upon four bracket seven x minus one bracket close minus two x minus one minus x upon two bracket close equals to x plus three upon four two. कैसे सॉल्व करना है इसको देखिए। सबसे पहले आप देखें कि ये ब्रैकेट है और वेरिएबल है इसमें, और यहाँ पर भी वेरिएबल है, यहाँ पर भी वेरिएबल है और एक ये वेरिएबल है, और कांस्टेंट टर्म सिर्फ यही है थ्री अपॉन टू। तो इसको तो इक्वल के इसी साइड रखना, कोशिश करना है हमें सारी चीज़ों को इधर सिंप्लीफाई करके लाएं वेरिएबल वाली। तो थ्री की मल्टीप्लाई इससे करोगे तो क्या आएगा, three bracket seven x minus one और अपॉन में फोर। इस माइनस की मल्टीप्लाई अंदर ब्रैकेट के अंदर कराओगे तो माइनस का टू एक्स, और माइनस की जब यहाँ कराओगे तो प्लस का one minus x upon two, इसके नीचे वन ऐड कर लो ताकि और इजी दिखाई दे। और ये प्लस का एक्स है इक्वल के इधर लाओ तो माइनस का x equals to three upon two. जरा देखें आप, ये टर्म और ये टर्म दोनों ऐड हो रही हैं। अगले स्टेप में हम ये भी कर लेते हैं, three bracket seven x minus one upon four और माइनस माइनस प्लस, तो प्लस का सॉरी माइनस का थ्री एक्स और प्लस का one minus x upon two equals to three upon two. हमने कुछ नहीं किया, इन दोनों को ऐड करके बस यहाँ लिखा है अभी। इसके नीचे वन ऐड करें और एलसीएम ले लें, तो एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, देखिए एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, इन सब का एलसीएम आएगा कितना, फोर। फोर को फोर बनाने के लिए वन से मल्टीप्लाई और उसकी न्यूमरेटर में तो बिल्कुल एज it is ऐसे ही आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा वन से किसी को भी मल्टीप्लाई करोगे। वन को फोर बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई और उसकी न्यूमरेटर में तो माइनस का four into three x plus इस टू को फोर बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई और उसकी न्यूमरेटर में वन माइनस एक्स, ठीक है, equals to three upon two. चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन एक्स, थ्री की माइनस वन से करोगे माइनस का थ्री, माइनस की फोर की इससे करोगे थ्री एक्स से तो माइनस का ट्वेल्व एक्स, टू की वन से कराओगे तो प्लस का टू, टू की माइनस एक्स से कराओगे तो माइनस का two x upon four equals to three upon two. चलिए और सॉल्व करते हैं इसको। ट्वेंटी वन ये रहा, माइनस का ट्वेल्व ये रहा और माइनस का टू एक्स, तो twenty one x minus minus plus, तो ट्वेल्व में टू ऐड करोगे तो माइनस का फोर्टीन एक्स, और इसको सॉल्व करो आप, माइनस का थ्री और प्लस का टू, प्लस माइनस माइनस, तो माइनस का क्या बचेगा वन अपॉन four equals to three upon two. चलिए इसको और सॉल्व करते हैं। तो ट्वेंटी वन में से फोर्टीन गए तो कितना बचा, seven x minus one equals to three upon two ऐसे है, ये फोर डिवाइड में है, उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में, इससे ये कैंसिल होकर टू आ रहा है, तो कितना बचा seven x minus one equals to six. तो seven x equals to six minus का वन है, इक्वल के उस साइड जाएगा तो प्लस का वन, तो seven x equals to seven, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी सेवन अपॉन सेवन, और लोएस्ट टर्म में रिड्यूस होकर वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी वन। तो एक्स की वैल्यू तो हमने निकाल ली, अब टाइम है इसको चेक करने का। तो चेक कैसे करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में आप पुट करना, तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं, आप अपनी बुक देखें तो बुक में से लेफ्ट हैंड साइड आप कॉपी करें, तो सेवन ब्रैकेट एक्स की जगह क्या पुट करना है आपको वन, मैंने जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ क्या पुट कर दिया है वन, तो बाकी सारी चीज़ें हम ऐसे के एज इट इज़ लिख रहे हैं, और जहाँ जहाँ हमारा एक्स है वहाँ हम क्या पुट कर रहे हैं वन। ठीक है, तो आप करके देखें अपने आप सेल्फ से हो जाएगा ये। चलिए three upon four as it is, seven की मल्टीप्लाई वन से सेवन, उसमें से वन गया कितना बचा सिक्स, माइनस ब्रैकेट टू की वन से कराओगे टू आएगा, और माइनस वन में से वन सब्ट्रैक्ट हुआ क्या बचा जीरो, और टू से डिवाइड करोगे तो जीरो, तो ये सब पीछे का जो है क्या हो गया है जीरो। ठीक है, चलिए ये टू है और ये थ्री है, तो कितना बचा थ्री थ्री जा नाइन अपॉन टू, और ये तो जीरो हो गया, देखो जीरो किसी में से माइनस करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और माइनस का टू है। अब आपको इसको सॉल्व कर देना है बस। चलिए एलसीएम लीजिए, तो टू टू जा फोर, वो भी माइनस का, और नाइन में से गए तो कितना बचा फाइव अपॉन टू। ये आपकी क्या आ रही है लेफ्ट हैंड साइड। इसी तरीके से आपको राइट हैंड साइड निकालनी है। तो राइट हैंड साइड क्या थी हमारी, राइट हैंड साइड थी हमारी एक्स यानी कि one plus three upon two. LCM लीजिए, टू वन ज़ा two plus three five upon two. तो हमने देखा राइट हैंड साइड हमारी फाइव अपॉन टू आ रही है और लेफ्ट हैंड साइड भी हमारी फाइव अपॉन टू आ रही है। That means left hand side किसके इक्वल है, राइट हैंड साइड के। हमारा आंसर हो गया है वेरीफाइड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।